आज हम बात करने वाले हैं अपने Google Account Ka Password Change Kaise Karen. तो Google Account Ka Password Change करने के लिए आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करिए। गूगल प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद ऊपर राइट साइड में आपको अपनी जीमेल आईडी का या फिर अपने गूगल अकाउंट का प्रोफाइल फ़ोटो मिलेगा या फिर एक गोल सा आइकन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके यहाँ पर आपका नाम, ईमेल एड्रेस और इसके नीचे आएगा गूगल अकाउंट या फिर आपके फ़ोन में आ सकता है मैनेज your Google account. तो इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके थोड़ा सा वेट करिए, उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा। अगर आपके पास ये वाला पेज नहीं आएगा यानी कि ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो इसका एक और तरीका है, वो है अपने फ़ोन में जीमेल को ओपन करिए। जीमेल ओपन करके सेम ऊपर राइट साइड में जीमेल के प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करिए। यहाँ पर आएगा गूगल अकाउंट या फिर मैनेज your Google account, इस पर क्लिक करिए और क्लिक करके आपके सामने ये वाला पेज आएगा। अब उसके बाद आपको मिलेगा पर्सनल इन्फो। पर्सनल इन्फो पे क्लिक करिए। पर्सनल इन्फो पे क्लिक करके यहाँ पर आएगा बेसिक इन्फो, नीचे आइए। यहाँ पर उसके बाद आएगा कॉन्टैक्ट इन्फो, तो फिर से नीचे स्क्रॉल करिए और यहाँ पर आएगा उसके बाद पासवर्ड। पासवर्ड पर क्लिक करिए। पासवर्ड पर क्लिक करके यहाँ पर अपने इस जीमेल अकाउंट का यानी कि गूगल अकाउंट का पासवर्ड एंटर करिए और पासवर्ड एंटर करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करिए। नेक्स्ट पर क्लिक करके यहाँ पर ऐसा पेज आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर न्यू पासवर्ड पर क्लिक करिए और अब आप अपने इस गूगल अकाउंट का नया पासवर्ड जो बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर आप एंटर करिए। उसके बाद नीचे कंफर्म न्यू पासवर्ड पर क्लिक करिए और जो पासवर्ड ऊपर आपने बनाया है अपना नया पासवर्ड वो नीचे फिर से फिल करिए, यानी कि फिर से इस पासवर्ड को यहाँ पर आप एंटर करिए। अब उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर आपको मिलेगा चेंज पासवर्ड। चेंज पासवर्ड पर क्लिक करिए। उसके बाद देख सकते हैं पासवर्ड चेंज्ड सक्सेसफुली। तो आपके गूगल अकाउंट का पासवर्ड इस तरीके से आप चेंज करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।